वल गाईज तो फाइनली अपसे कुछ मिन्टों के अंदर एक डिब्यू के साल का वन अप दा बिगेश डाइनमाइट सो शुरू होने वाला है और आज यहां पर एक डिब्यू के फाइब एर अनवरसरी डाइनमाइट सो के ओपर सो के ओपर पॉसिबल मेजर डेब्यू यार रिटर्न होने वाले के गाईज यहां पर इश इश के हाई चांसेस हैं कि एक डिब्यू के फाइब एर अनवरसरी डाइनमाइट सो के ओपर बाबी लेसली आज यहां पर उनका डेब्यू करे और लाश्ट वीक एमबीपी के ग्रेंट स्लैम पर डेब्यू करने के बाग आज क्या पता फाइनली एक डिब्यू के अंदर आज यहां पर सेनो मैक एक डिब्यू कमपनी को जॉइन करें बडगाईज इसके लावा एक डिब्यू के फाइब एर अनवरसरी डाइनमाइट सो के ओपर आज यहां पर एक डिब्यू सूपर स्टार जे वाइट उनका रिटर्न करने वाले के और वो यहाँ पर एगड व्यू के अंदर हमें यहाँ पर हैंग एडम पेश को फेस करते हुँ दिखाई देंगे बड़ गाइज इसके साथ साथ एडम कोल जैसे रेसलर्स भी करिंटली यहाँ पर मेडिकली किलियर हो चुके गए और कोल के रिटर्न होने के भी हाई चांसे से वाल गाइज देखना दिल जस्पोगा कि सो के उपर एडम कोल जै वाइड सेन मिकमेन या बॉबी लेसली में से कोई यहाँ पर अपियर होता है या नहीं और रेसलिंग बिजनिस के अंदर गोल्ड बर्ग, राइबेक और बेकी लिंच जैसे फ्री एजेंट होने के बाद क्या इन में से कोई एडव्यू को जॉइन करता है या नहीं या एडव्यू के फॉर्मर वर्ड शेंपियन एम जेफ केनी ओमेगा जैसे रसलर आज यहां पर फाइब येर एनिवर्सरी डाइनमाइट पर रिटर्न करते हैं या नहीं वल्ड आपको क्या लगता है सुख के उपर कौन सा डेव्यू यार रिटर्न होगा आप लोग मुझे कॉमेंट करके बताएगे